Hello everyone, welcome to learning campus tutorial. दोस्तों, learning campus tutorial में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। हमने historical background पे अभी तक दो लेक्चर किए हैं। लेक्चर नंबर वन में हमने रेगुलेटिंग एक्ट 1773 को स्टडी किया था और लेक्चर नंबर टू में हमने अमेंडिंग एक्ट 1781 को स्टडी किया था। तो अभी आज हम इस एक्ट में Pitt's India act of 1784 को स्टडी करेंगे। तो ये वीडियो देखने के बाद मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पिछले दो वीडियोस को भी जरूर देखें, क्योंकि ये एक्ट आपस में जुड़े हुए हैं। इसके अलावा एक और वीडियो जो मैंने बाकी के पिछली जो दो वीडियोस थी उसमें भी मैंने आपको सजेस्ट किया था कि जो एक अलग से वीडियो है जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, how crown destroyed the company, fall of East India Company, किस तरह से यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी को क्राउन ने खत्म किया। तो वो वीडियो भी आप जरूर देखिएगा, क्योंकि उस वीडियो में मैंने जितने भी एक्ट हैं कंपनी रूल के अंदर 1773 से लेकर 1858 तक जितने भी एक्ट आएंगे उन सब एक्ट को मैंने एक ही वीडियो के अंदर डिस्कस किया है, लेकिन मैंने उसके अंदर सारे प्रोविजंस को टच नहीं किया है। मैंने सिर्फ उन प्रोविजंस को टच किया है, सिर्फ वो प्रोविजन डिस्कस किए हैं जिन प्रोविजंस के जरिए पीछे से क्राउन ने यहाँ पे कंपनी की पावर को बिल्कुल खत्म कर दिया था, जीरो कर दिया था और यहाँ पे फाइनली 1858 के अंदर अपना डायरेक्ट रूल यहाँ पे स्टेब्लिश कर लिया था। तो इसलिए आप वो वीडियो जरूर देखिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी आज हम स्टार्ट करते हैं pitts india act 1784। अब देखिए ये जो एक्ट है ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट 1784, तो इसी एक्ट को विलियम पिट्स the younger, जो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर थे इंग्लैंड के, उनके नाम पे Pitt's India act of 1784 भी कहा जाता है। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको उस वक्त की एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह थी, यहाँ पे इंडिया में कैसे काम कर रही थी, उसके बारे में बताता हूँ। तो देखिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जब हमने स्टडी किया था, ओके, तो उस वक्त हमने देखा था कि इंडिया में three main zones of power थे, ओके, तीन प्रेसिडेंसीज थी, एक थी बॉम्बे प्रेसिडेंसी, एक थी मद्रास प्रेसिडेंसी और एक थी बंगाल प्रेसिडेंसी। और ये तीनों प्रेसिडेंसीज में अपने अपने गवर्नर हुआ करते थे, जो तीनों गवर्नर इन प्रेसिडेंसीज के एक दूसरे से इंडिपेंडेंट हुआ करते थे। लेकिन रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ने क्या काम किया? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ने गवर्नर ऑफ बंगाल को बना दिया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल, और बाकी की दो प्रेसिडेंसीज के जो गवर्नर थे उनको सबऑर्डिनेट कर दिया गवर्नर ऑफ बंगाल के सामने, और उसे बनाया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। उसकी पावर्स को बढ़ाया गया। और बंबई का जो गवर्नर था, प्रेसिडेंसी ऑफ बंबई, इसका जो गवर्नर था और मद्रास का जो गवर्नर था, इनकी पावर्स को कम करना स्टार्ट किया और पावर का एक सेंट्रलाइजेशन स्टार्ट किया। तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में एक प्रोसेस स्टार्ट होता है सेंट्रलाइजेशन का, पावर को सेंट्रलाइज करने की कोशिश की जा रही है। और फाइनली हम आगे चल के देखेंगे चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में कंप्लीट सेंट्रलाइजेशन होता है पावर का, यानी ये जो बंबई की प्रेसिडेंसी थी और ये जो मद्रास की प्रेसिडेंसी थी, इनकी पावर को बिल्कुल जीरो कर दिया जाता है, लेजिस्लेटिव पावर बिल्कुल खत्म कर दी जाती है और पावर जो है पूरी तरह सेंट्रलाइज हो जाती है बंगाल के अंदर।
ओके, तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की पोस्ट बनी, गवर्नर ऑफ बम्बई और गवर्नर ऑफ मद्रास को सबऑर्डिनेट कर दिया जाता उसके सामने। उसके बाद एक गवर्नर जनरल की काउंसिल बनती है इसको असिस्ट करने के लिए। जो गवर्नर ऑफ बंगाल था, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बन गया। अब उसको असिस्ट करने के लिए चार मेंबर की एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल बनाई जाती है जिसे गवर्नर जनरल काउंसिल कहा जाता है। ओके, तो इसी तरह से बाकी जो दो प्रेसिडेंसी थी इनके अंदर भी एक इसी किस्म की काउंसिल बनाई जाती है चार चार मेंबर्स की। तो ये थोड़ा सा उस वक्त का एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर मैं आपके सामने रख रहा था। ओके, अभी pitts India act जैसे मैंने कहा ईस्ट इंडिया कंपनी एक्ट 1784 भी इसे कहा जाता है, और विलियम पिट्स द यंगर 21 की एज के थे जब ये ब्रिटिश कैबिनेट में आए थे, ब्रिटिश पार्लियामेंट में आए थे, और 23 24 की एज में प्राइम मिनिस्टर बने थे ये, देख रहे हो। ओके, तो pitts India act 1784 इनके नाम पे था। अब रीजंस क्या थे इसको लाने के, तो भाई देखिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जो आया था उसके अंदर कुछ डिफेक्ट्स थे, उन डिफेक्ट्स को खत्म करने के लिए अमेंडिंग एक्ट 1781 लाया। अमेंडिंग एक्ट 1781 ने काफी हद तक उसके जो डिफेक्ट्स थे उनको खत्म किया, जैसे कि जो एक टसल चली थी, जो गवर्नर जनरल की काउंसिल बनी थी और उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था 1774 में कलकत्ता के अंदर, उस सुप्रीम कोर्ट और गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी चार मेंबर की एग्जीक्यूटिव काउंसिल, प्राइमरली एक एग्जीक्यूटिव काउंसिल थी लेकिन लेजिस्लेटिव फंक्शन भी परफॉर्म किया करती थी, उनके बीच में एक टसल चल रही थी। ओके, सुप्रीम कोर्ट जगह जगह इंटरफियर कर रहा था, तो उस टसल को खत्म करने के लिए और सुप्रीम कोर्ट का जो ओवर इंटरफियरेंस था उसको खत्म करने के लिए अमेंडिंग एक्ट 1781 को पास किया गया। लेकिन उसके बाद भी कुछ डिफेक्ट्स रह गए थे, जैसे करप्शन था। करप्शन एक बहुत बड़ा रीजन था जिसकी वजह से इस लॉ को लाने की जरूरत पड़ी थी। रेगुलेटिंग एक्ट 1773 भी इसलिए लाया गया था क्योंकि नाम से ही पता चल रहा था कि रेगुलेट होने की बात हो रही, किसी चीज को सुपरवाइज करने की बात हो रही। करप्शन इतना ज्यादा था कि यहाँ के जो ईस्ट इंडिया कंपनी के ऑफिसर्स थे, जब ये इंडिया से ब्रिटेन वापस जाते हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा था, बैग भर भर के पैसे लिए जाते थे। ओके, और बहुत सारे ये जो गवर्नर जनरल थे उनके इनको इम्पीच भी किया गया। रॉबर्ट क्लाइव को इम्पीच करने के बाद उसने सुसाइड भी कर ली थी। ओके, तो यहां से आइडिया लगा लीजिए करप्शन इतना ज्यादा था कि उस वक्त की जो ब्रिटेन की रईस रईस फैमिली, बड़ी बड़ी जो फैमिलीज हुआ करती थी, वो court of director, court of director क्या था? कोर्ट ऑफ डायरेक्टर थी कंपनी की गवर्निंग बॉडी, जो कहां पे बैठती थी? लंदन में बैठा करती थी, और 24 मेंबर इसमें हुआ करते थे। ठीक है, एनुअल बेसिस पे कंपनी के जो शेयर होल्डर थे वो उन्हें इलेक्ट किया करते थे, और कंपनी के जितने भी मेजर डिसीजन थे वो यही कोर्ट ऑफ डायरेक्टर की जो बॉडी थी लंदन में बैठती थी, यही लिया करती थी। तो इस कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के पास ब्रिटेन की, इंग्लैंड की बड़ी बड़ी रईस फैमिलियां, बड़े बड़े घराने के लोग रिश्वत लेकर जाया करते थे, सिफारिशें लेकर जाया करते थे कि हमारे बच्चों की पोस्टिंग आप इंडिया में कर दो। यानी इतना ज्यादा करप्शन हुआ करता था कंपनी में। ओके, तो उसको मैंने रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अंदर डिस्कस किया है। तो करप्शन इतना ज्यादा था कि अमेंडिंग एक्ट 1781 उसे खत्म नहीं कर पाया, न रेगुलेटिंग एक्ट 1773 खत्म कर पाया, तो pitts India act 1781 को लाया गया उस करप्शन को रोकने के लिए। सिर्फ ये रीजन नहीं था, रीजन और भी थे, लेकिन एक रीजन करप्शन का भी था।
उसके बाद देखिए हो क्या रहा था, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी यहाँ पे, तो देखिए पॉलिटिकल फंक्शन भी अभी तक यही परफॉर्म कर रही है, साथ ही साथ जो कमर्शियल फंक्शन है, कंपनी के जो कमर्शियल फंक्शन है वो भी यही ईस्ट इंडिया कंपनी परफॉर्म कर रही है। तो इसकी वजह से जो एडमिनिस्ट्रेशन थी वो काफी ज्यादा इनएफिशिएंट हो गई थी, करप्शन की वजह से भी इनएफिशिएंट थी, और उसके बाद ये जो इंटरमिक्सिंग थी, लॉज डिफाइंड नहीं थी, पावर्स डिफाइंड नहीं थी, तो इसकी वजह से भी इनएफिशिएंट हो गई थी एडमिनिस्ट्रेशन। तो उस इनएफिशिएंसी को खत्म करने के लिए भी pitts india act को लाया गया। अब उसके बाद क्या हो रहा था, अब देखिए 1600 में कंपनी बनी, उसके बाद वो यहाँ पे इंडिया में आई, यहाँ पे इतने ज्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स हुए नेटिव रूलर्स के साथ, उसके बाद लोकल मर्चेंट्स के साथ। तो यहाँ पे जितनी पावर थी ब्रिटेन की, ईस्ट इंडिया कंपनी की, वो इस्टेब्लिश किसने की, वो खुद कंपनी ने इस्टेब्लिश की, कंपनी ने सेक्रीफाइस किए। यहाँ पे इतना ज्यादा रूल जो रहा कंपनी की सुपरमेसी को इस्टेब्लिश करने के लिए, वो किसका रहा, वो खुद कंपनी का ही रहा, पीछे क्राउन का उतना ज्यादा कोई हाथ नहीं रहा था। लेकिन फिर भी क्राउन क्या कर रहा था, पीछे से लाज पास कर रहा था कंपनी की पावर को खत्म करने के लिए। तो इसकी वजह से कंपनी के अंदर क्या था, कंपनी जो है वो क्राउन की बात मान नहीं रही थी। तो कंपनी के अंदर जो ये सुपरमेसी थी उसको खत्म करने के लिए भी pitts india act 1784 को लाया गया कि कंपनी को, कंपनी की जो पावर है उसको थोड़ा रोक दिया जाए, उसको थोड़ा कंट्रोल में लाया जाए। ओके, तो ये जो कंपनी की सुपरमेसी थी इसको खत्म करने के लिए pitts india act 1784 लाया गया। तो बेसिकली यहाँ पे क्या बात थी, pitts india act 1784 में क्राउन ये दिखाना चाहता था हु इज द बॉस, असली बॉस कौन है। तो वो आगे जब हम प्रोविजंस देखेंगे तो देखेंगे किस तरह से क्राउन ने अपने आप को प्रूव किया। तो अब बात करते हैं प्रोविजंस की। तो देखिए इस एक्ट के अंदर क्या किया गया, तो एक डबल गवर्नमेंट का सिस्टम स्टेब्लिश किया। डबल गवर्नमेंट का सिस्टम कैसे स्टेब्लिश किया भाई, जैसे मैंने आपसे कहा था कि जो पॉलिटिकल फंक्शन थे कंपनी के, उसके अलावा जो कमर्शियल फंक्शन थे, तो पॉलिटिकल फंक्शन भी ये कंपनी ही परफॉर्म कर रही थी, कमर्शियल फंक्शन भी यही कंपनी परफॉर्म कर रही थी। लेकिन pitts india act 1784 ने क्या काम किया, इनकी पावर को बिल्कुल बीच में से स्प्लिट किया, पॉलिटिकल फंक्शंस को अलग कर दिया, कमर्शियल फंक्शंस को अलग कर दिया। और क्या कहा कि एक डबल गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। डबल गवर्नमेंट कैसे इंट्रोड्यूस की भाई, एक नई बॉडी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल के नाम से एक नई बॉडी बनाई। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर तो पहले से ही थी, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर मैंने बताया कोर्ट ऑफ डायरेक्टर क्या थी, ये वो कंपनी की गवर्निंग बॉडी थी, 24 मेंबर, 24 डायरेक्टर जिसके अंदर बैठा करते थे। ओके, कहां पे बैठते थे, लंदन में बैठती थी, ठीक है। तो कंपनी के जितने भी मेजर डिसीजन थी यही लिया करती थी। तो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर तो ऑलरेडी थी। उसके बाद बोर्ड ऑफ कंट्रोल की ये नई बॉडी बनाई गई।
ओके, तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल एक नई बॉडी बनाई गई। तो ये कहा गया कि अब जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है वो क्या काम करेगा, board of control political affairs को देखेगा, और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर क्या काम करेगा, court of director commercial affairs को देखेगा। तो देख रहे हो पॉलिटिकल अफेयर्स, जो पॉलिटिकल अफेयर्स थे, पॉलिटिकल फंक्शन थे, उनको अलग किया, कमर्शियल फंक्शन को अलग किया। तो पॉलिटिकल फंक्शन कौन देखेगा, पॉलिटिकल फंक्शन देखेगा आपका board of control. Commercial function कौन देखेगा, तो कमर्शियल फंक्शन अब देखेगा कोर्ट ऑफ डायरेक्टर। तो पहले जो कंपनी थी पॉलिटिकल फंक्शन भी वही परफॉर्म कर रही थी, कमर्शियल फंक्शन भी वही परफॉर्म कर रही थी, तो उसकी इस पावर को स्प्लिट किया। पॉलिटिकल फंक्शंस को आप कंपनी नहीं देखेगी, पॉलिटिकल फंक्शन को बोर्ड ऑफ कंट्रोल देखेगा। अब ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या था, तो भाई बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो था ये एक छह मेंबर्स की एक बॉडी बनाई गई, नई बॉडी, और ये भी कहां बैठेगी, ये भी लंदन में ही बैठेगी। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर भी लंदन में बैठेगी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी लंदन में बैठेगी। तो छह मेंबर्स इसमें कौन कौन था इसमें, भाई कंपनी का जो East India Company, sorry board of control की बात कर रहा हूं, तो जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है इसमें छह मेंबर होंगे। वो छह मेंबर कौन कौन होंगे, एक तो होगा चांसलर ऑफ द एक्सचेकर जो फाइनेंस मिनिस्टर होता है, उसके बाद सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट. अब ये सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट क्या होगा, ये होगा जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है उसका प्रेसिडेंट होगा ये। और उसके बाद चार प्रीवी काउंसलर्स होंगे जिनको नॉमिनेट कौन करेगा, इनको करेगा किंग नॉमिनेट। ठीक है, तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल पे मैं आ रहा हूं। बोर्ड ऑफ कंट्रोल एक नई बॉडी बनाई, किस लिए बनाई भाई, पॉलिटिकल अफेयर्स को देखेगी। ओके, छह मेंबर थे, chancellor of exchequer, secretary of state और चार प्रीवी काउंसलर्स। ओके, प्रेसिडेंट कौन होगा इसका, भाई जो प्रेसिडेंट होगा इसका वो कौन होगा, सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट होगा। और ये जो प्रेसिडेंट बना, बोर्ड ऑफ कंट्रोल का जो प्रेसिडेंट बना, ये बेसिकली ब्रिटिश कैबिनेट का एक मिनिस्टर हुआ करता था। तो इस तरह से जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल था ये क्या था, ये क्राउन की एक बॉडी थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट की बॉडी थी ये। तो अब कंपनी को दो चीजें रिप्रेजेंट करने लग गई। कंपनी को जो रिप्रेजेंट, कंपनी के अंदर जो कंपनी को रिप्रेजेंट करेगा तो वो कौन करेगा, वो करेगा कोर्ट ऑफ डायरेक्टर रिप्रेजेंट। और जो कंपनी के अंदर क्राउन को रिप्रेजेंट करेगा तो वो कौन करेगा, वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल रिप्रेजेंट करेगा। तो क्राउन को रिप्रेजेंट करेगा बोर्ड ऑफ कंट्रोल, और जो कंपनी को रिप्रेजेंट करेगा वो करेगा कोर्ट ऑफ डायरेक्टर। तो ये जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, इनके जो फंक्शन अलग अलग किए, board of control political functions को देखेगा और जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर है वो किनको देखेगा, कमर्शियल फंक्शन को देखेगा। तो इस सिस्टम को डबल गवर्नमेंट कहा गया। ओके, साथ ही साथ बोर्ड ऑफ कंट्रोल को पावर दी गई कि भाई जितने भी सिविल मैटर्स हैं, मिलिट्री गवर्नमेंट है और उसके बाद जितने भी रेवेन्यूज हैं, उन सब के ऊपर हम आपको पावर दे दें। इन सबको भी कौन देखेगा, इन सबको भी बोर्ड ऑफ कंट्रोल देखेगा। साथ ही साथ इंडिया में जो गवर्नर्स भेजने हैं वो भी कौन भेजेगा, वो बोर्ड ऑफ कंट्रोल भेजेगा। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो थी ये एक गवर्नमेंट बॉडी थी और जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर थी वो एक प्राइवेट बॉडी थी। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल कंपनी को रिप्रेजेंट कर रही थी, पॉलिटिकल अफेयर्स को देख रही थी, और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो थी वो क्या थी, वो तो कंपनी की कंपनी को रिप्रेजेंट करेगी, ऑलरेडी वहां पे मौजूद थी, वो पहले से ही बनी थी। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर नई बॉडी बनाई। तो बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, अब इन दोनों के बीच में एक लिंक का काम कौन करेगा, तो लिंक का काम ये सीक्रेट कमेटी जो बनाई गई ये करेगी। अब इस सीक्रेट कमेटी के अंदर कौन था, इस सीक्रेट कमेटी के अंदर बोर्ड ऑफ कंट्रोल के सारे मेंबर थे। कितने, छह जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल थे वो सारे के सारे थे, और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के जो 24 मेंबर थे उनमें से तीन मेंबर इसके अंदर होंगे सीक्रेट कमेटी के अंदर। और ये क्या काम करेगी, एक लिंक का काम करेगी बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर के बीच में। साथ ही साथ जो वहां ब्रिटेन से जो ऑर्डर लाने होंगे या इंडिया के लिए, वो भी कौन लाएगी, या सीक्रेट कमेटी लाया करेगी। ओके, आई होप आपको ये समझ आया होगा। एक बार मैं फिर से इसको रिवाइज कर देता हूँ। डबल गवर्नमेंट क्या है, बेसिकली ये जो पहला प्रोविजन है डबल गवर्नमेंट की बात कर रहा है और कुछ नहीं। डबल गवर्नमेंट ये है कि भाई बोर्ड ऑफ कंट्रोल नई बॉडी बनाई गई, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ऑलरेडी से थी। बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या काम करेगी, board of control political affairs को देखेगी, सिविल मिलिट्री और सिविल मिलिट्री और रेवेन्यू के जो मैटर होंगे वो इसके अंदर आएंगे। ओके, उसके बाद कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो है, जो ऑलरेडी यहाँ पे मौजूद थी, पॉलिटिकल फंक्शन को भी देखा करती थी पहले, कमर्शियल फंक्शन को भी देखा करती थी, अब सिर्फ कमर्शियल अफेयर्स को कोर्ट ऑफ डायरेक्टर देखेगा। तो समझ रहे हो आप, पॉलिटिकल फंक्शन को अलग किया, कमर्शियल फंक्शन को अलग किया। पॉलिटिकल फंक्शन को बोर्ड ऑफ कंट्रोल देखेगा और कमर्शियल फंक्शन को कोर्ट ऑफ डायरेक्टर देखेगा। तो इस सिस्टम को कहा गया डबल गवर्नमेंट सिस्टम। ओके, अब उसके बाद गवर्नर जनरल की जो काउंसिल थी उसके अंदर कुछ चेंजेस लाए। भाई पहले गवर्नर जनरल की काउंसिल में कितने हुआ करते थे, चार लोग हुआ करते थे ना, फोर मेंबर के एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 में बनी थी गवर्नर जनरल को असिस्ट करने के लिए, और बाकी जो दो प्रेसिडेंसी थी उनके अंदर भी वो चार मेंबर की काउंसिल थी। अब इसमें क्या किया गया, ये जो चार मेंबर की काउंसिल थी इनको चार से तीन पे लाया। ये चार से तीन पे लाने के पीछे मकसद क्या था भाई, बेसिकली ये इस बार गवर्नर जनरल की पावर को बढ़ाना चाहता था। कौन, क्राउन बढ़ाना चाहता था। पहले प्रॉब्लम क्या थी ये देख लीजिए, चार लोग थे एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अंदर, गवर्नर जनरल की एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अंदर, और एक हुआ करता था गवर्नर। तो अगर गवर्नर को कोई लॉ पास करना है, गवर्नर को कोई लॉ पास करना है तो उसके लिए उसको कितने लोगों की कितने लोगों का सपोर्ट चाहिए था, उसको चाहिए था अपने साथ तीन लोगों का सपोर्ट। जब तीन लोगों का सपोर्ट होगा तो वो क्या होगा, वो लॉ पास होगा, गवर्नर अपना लॉ पास कर सकता। अगर दो लोग सपोर्ट करते हैं, सपोज कीजिए दो लोग सपोर्ट करते हैं, ठीक है, फिर भी वो लॉ पास होगा, ठीक है ना, क्योंकि गवर्नर का भी अपना एक वोट था। तो अगर कोई भी लॉ पास करना है तो मिनिमम गवर्नर को कितने मेंबर्स का सपोर्ट चाहिए था अपनी एग्जीक्यूटिव काउंसिल से, दो लोगों का सपोर्ट चाहिए था उस लॉ को पास करने के लिए। ओके, तो रेशियो हो जाता क्या, टू इज टू थ्री का रेशियो हो जाता, दो लोग नहीं मान रहे हैं लेकिन तीन तो मान रहे हैं। लेकिन ये सपोर्ट जो था बहुत मुश्किल से मिलता था, इसलिए अब क्या किया गया, अब इन तीन में से एक को हटा दिया गया। अब कितने रहे? अब सिर्फ तीन रहे। तो टोटल वोट कितने हुए? टोटल वोट चार हुए, गवर्नर जनरल का अपना भी एक वोट है, तो टोटल कितने हुए? चार वोट हुए। तो अब गवर्नर को अगर कोई लॉ पास करना है तो उसको कम से कम एक बंदे का वोट चाहिए था। अब आप सोच रहे हैं कि एक बंदे का कैसे, दो तो सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, एक बंदा सपोर्ट कर और एक गवर्नर, टू इज टू टू। लेकिन इस बार क्या हुआ, कास्टिंग पावर दी गवर्नर जनरल को। कास्टिंग पावर का मतलब क्या था कि भाई एक बंदे ने वोट किया, दूसरे बंदे ने भी वोट किया, तीसरे बंदे ने वोट जो है गवर्नर के हक में किया। ठीक है, देखो ध्यान से समझो इस चीज को। तीन बंदे हैं अब एग्जीक्यूटिव काउंसिल में, ओके, एक है खुद गवर्नर। अब गवर्नर ने कोई लॉ पास करना है तो दो लोगों ने नहीं माना, उन्होंने कहा कि हम सपोर्ट नहीं करते, लेकिन एक बंदे ने सपोर्ट किया तो इसका एक वोट हो गया, गवर्नर का अपना एक वोट हुआ। तो कास्टिंग वोट का मतलब है अब वो उसको एक किस्म का वीटो पावर मिला कि अब वो एक और वोट डाल सकता था। तो इस तरह से क्या हो जाता, रेशो टू इज टू थ्री का रेशो हो जाता और जो लॉ था वो गवर्नर जनरल पास कर सकता था उसको। समझ रहे हो? यानी गवर्नर एक हिसाब से ये समझो सिंपल लैंग्वेज में गवर्नर जो है वो दो बार वोट कर सकता था, पहले वो ऐसा नहीं कर सकता था। ठीक है, तो इस तरह से गवर्नर जनरल की काउंसिल में कुछ चेंजेस लाए गए। किस लिए लाए गए? गवर्नर की पावर को बढ़ाने के लिए। अब देखिए ये जो तीन लोग थे एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अंदर, जो तीन थे, चार से तीन रिड्यूस किए थे ना, उन तीन में से एक जो होगा वो कमांडर इन चीफ होगा आर्मी का, ये भी कहा गया इसके अंदर pitts india act 1784 के अंदर। ओके, उसके अलावा जो बंगाल की प्रेसिडेंसी थी इसकी पावर को और बढ़ा दिया गया। ये जो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 आया था उसके अंदर जो बंबई का गवर्नर है और जो मद्रास का गवर्नर है उनकी पावर्स को पहले कम कर लिया गया था, यहां पे उनकी पावर्स को और कम कर दिया गया। जो बंबई और मद्रास की प्रेसिडेंसी थी उनकी जो पावर्स थी और कम कर दी गई, और जो कैलकाटा यानी बंगाल प्रेसिडेंसी थी उसकी पावर को बढ़ा दिया गया। किस मैटर में भाई? वार, रेवेन्यू और डिप्लोमेसी के मैटर में इसकी पावर्स को और बढ़ा दिया गया और उनकी पावर्स को कम कर दिया गया। ओके, जैसे कि अब जो बाकी गवर्नर्स थे वो वॉर डिक्लेयर नहीं कर सकते थे गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल की परमिशन के बगैर। ओके, अब उसके बाद क्या हुआ, देखिए करप्शन को रोकने के लिए, करप्शन को रोकने के लिए क्या किया गया, तो करप्शन को रोकने के लिए यह कहा गया, करप्शन जो थी ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। करप्शन को रोकने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773 लाया, कुछ नहीं बना। अमेंडिंग एक्ट 1781 लाया, कुछ नहीं बनना। अब pitts india act 1784 लाया, इसमें क्या कहा गया कि जितने भी सिविल और मिलिट्री ऑफिसर होंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के, उनको ये ऑर्डर दिया कि आपको क्या काम करना है, आपको क्या प्रोवाइड करना है जितनी भी आपकी प्रॉपर्टी होगी, चाहे इंडिया में है चाहे ब्रिटेन में है, दोनों जगह, इंडिया में भी है ब्रिटेन में भी है, तो within the two months of the joining, यानी पोस्ट को ज्वाइन करने के दो महीने के अंदर अंदर आपको अपनी जितनी भी प्रॉपर्टी है वो शो करनी होगी। ओके, ताकि ये पता चल जाए, क्योंकि वो प्रॉपर्टी पे प्रॉपर्टी बना रहे थे, आपकी ज्वाइनिंग से पहले कितनी प्रॉपर्टी है और ज्वाइनिंग के बाद कितनी प्रॉपर्टी आपकी बनी, क्या जितनी आपकी जितना जितना हम आपको पे करते हैं उससे इतनी प्रॉपर्टी बन सकती है या नहीं बन सकती। और उसके अलावा जो प्राइवेट ट्रेड था वो तो पहले उनको बैन कर दिया गया था, क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी के अंदर जो ऑफिसर्स थे उनको खुद पहले ये कंपनी ने कहा था कि आप छोटा मोटा अगर कोई ट्रेड चलाना चाहते हो आप कर सकते हो, लेकिन बाद में रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के अंदर उसको बैन कर दिया गया था। तो अब जो उनको काम चलाना था वो अपनी पेमेंट से ही उनको काम चलाना था, तो इसलिए ये कहा गया कि आप अपनी प्रॉपर्टी शो करोगे, ठीक है, within two months of their joining. तो उसके बाद अगर कोई पकड़ा जाता है तो उसके लिए बहुत खतरनाक पनिशमेंट भी होगी। तो इस तरह से करप्शन को रोकने के लिए ये कुछ प्रोविजन लाए गए pitts india act 1784 के अंदर। तो अब मैं बात करता हूं इसकी सिग्निफिकेंस की। अब देखिए इस एक्ट की सिग्निफिकेंस जो है ना वो दो बातों से जाहिर होती है। पहला तो ये कि इस एक्ट के अंदर क्या कहा गया था, अभी तक कंपनी क्या कर रही थी, अभी तक कंपनी बोल रही थी East India possession in India, कि भाई ईस्ट इंडिया कंपनी का कंट्रोल, ईस्ट इंडिया कंपनी का पोजीशन इंडिया में, यानी जो जो वो टेरिटरीज एक्वायर कर रही थी तो वो ये कह रही थी कि ये कंपनी की है। लेकिन इस बार क्या हुआ, कंपनी की जो टेरिटरी इन इंडिया में थी उनको कहा गया भाई ये कंपनी की टेरिटरीज नहीं है, कंपनी का पोजीशन नहीं है, ये है ब्रिटिश पोजीशन। ब्रिटिश पोजीशन का मतलब ब्रिटिश क्राउन का पोजीशन। तो ये जो सेंटेंस यूज किया गया था ब्रिटिश पोजीशन इन इंडिया, ये किस लिए यूज किया गया था? असल में क्राउन क्या दिखाना चाहता था, क्राउन दिखाना चाहता था, जैसे मैंने पहले कहा था हु इज द बॉस, तो अभी तक ये जो सब करते हैं ना कंपनी कंपनी कंपनी, तो क्राउन ये दिखाना चाहता था भाई कंपनी कुछ भी नहीं है, कंपनी कुछ भी नहीं है, कंपनी जो है हमारी सिर्फ एक सर्वेंट है। तो कंपनी का भी जो असली डैडी है ना, असली जो बाप है, वो वहां क्राउन ब्रिटेन में बैठा हुआ है। तो ये दिखाना चाहती थी, ये क्राउन दिखाना चाहता था कंपनी को भी, उसकी सुपरमेसी को खत्म करने के लिए। जो सुपरमेसी वो दिखा रही थी अपनी, पीछे से क्राउन की कोई बात मान नहीं रही थी, तो उसको खत्म करने के लिए ये वर्ड यहाँ पे, ये सेंटेंस यहाँ पे यूज किया गया था ब्रिटिश पोजीशन इन इंडिया, क्योंकि कंपनी क्या कह रही थी, East India Company's possession in India, लेकिन कंपनी पीछे क्राउन ने ऑफिशियली कह दिया कि not East India Company's possession, it's British possession in India. British यानी ब्रिटिश गवर्नमेंट। ओके, उसके अलावा क्या हुआ, जो ब्रिटेन की गवर्नमेंट थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट थी, उसको पूरा सुप्रीम कंट्रोल दिया था कंपनी के जो अफेयर्स हैं और जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके ऊपर। भाई जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया गया था, पूरा कंट्रोल था उसके पास आ गया था।
पॉलिटिकल अफेयर्स तो उसने मैनेज कर रहे थे, उसके अलावा जितने भी सिविल, मिलिट्री गवर्नमेंट और उसके बाद रेवेन्यूज के जितने भी अफेयर्स थे वो तो आप बोर्ड ऑफ कंट्रोल खुद उन्हें कंट्रोल करता, खुद मैनेज करता। कंपनी के पास क्या बचा था? सिर्फ कमर्शियल पावर अब उसके पास बची थी। ओके, तो यहाँ पे क्या हुआ, सुप्रीम कंट्रोल मिला था कंपनी के जो अफेयर और एडमिनिस्ट्रेशन है इंडिया के ऊपर, उसका सुप्रीम कंट्रोल मिला था। किसको मिला था? ब्रिटिश गवर्नमेंट को मिला था। तो ये दो जो है ये काफी ज्यादा सिग्निफिकेंस थे इस एक्ट के। ओके, अब देखिए प्रॉब्लम यहाँ पे क्या हुई, ड्रॉबैक्स क्या हुए। अब जो गवर्नर जनरल था उस बेचारे को क्या हुआ, अब उसको दो के साथ टैकल करना था। एक तो ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ उस बेचारे को डील करना ही था, साथ ही साथ ब्रिटिश गवर्नमेंट के साथ भी उसको डील करना था। भाई पहले जो थे, जैसे मैंने कहा था, पहले क्या था, पहले सिर्फ कोर्ट ऑफ डायरेक्टर था, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर ही सारे डिसीजन लिया करता था। लेकिन अब कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को सिर्फ कमर्शियल डिसीजन लेने के लिए कहा, बाकी जितने भी पॉलिटिकल डिसीजन होंगे, मिलिट्री के डिसीजन जितने भी होंगे, सिविल डिसीजन जितने होंगे, रेवेन्यू के जितने डिसीजन होंगे, वो कौन लेगा, वो आप बोर्ड ऑफ कंट्रोल लेगा। तो इस तरह से गवर्नर जनरल को अब दो दो मास्टर्स को सर्व करना था। उसके बाद यहाँ पे भी क्या था, यहाँ पे भी कोई ट्रांसपेरेंसी नहीं थी, चीजों को अच्छे से क्लियर नहीं था, पावर को अच्छे से यहाँ पे क्लियर नहीं किया हुआ था। तो इसकी वजह से भी काफी ज्यादा प्रॉब्लम आई। तो आगे आने वाले एक्ट्स में उन प्रॉब्लम को भी सॉल्व करने की, रिजॉल्व करने की कोशिश की गई है। तो ये जो आज का लेक्चर था ये था pitts india act 1784 के ऊपर। तो इससे पहले जो दो एक्ट थे, रेगुलेटिंग एक्ट 1773, अमेंडिंग एक्ट 1781, उनको भी जरूर देखिएगा। और नीचे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक दूंगा, how crown destroyed the company, जिसके अंदर जैसे मैंने पहले कहा सारे एक्ट मैंने कंपनी रूल के कवर किए हैं, आप वो जरूर देखिएगा। उससे आपको ये वीडियो, सॉरी, उससे आपको ये जो historical background के अंदर जो पहला पार्ट है कंपनी रूल का, इसके अंदर जितने भी एक्ट आएंगे वो सब आपको अच्छे से कहानी की तरह याद रहेंगे। तो दोस्तों ये था एंड इस वीडियो का। उम्मीद करता हूँ आपको लेक्चर बहुत पसंद आया होगा। Thank you so much, bye bye, take care.